जय हिंद दोस्तों, फाइनली आज आपके सामने है 2022 की new launch Bajaj Pulsar N160 का black colour dual channel ABS के साथ pulsar n160 showroom पे आ चुकी है। इस बाइक में आपको single channel dual channel ABS के साथ टोटल चार कलर ऑप्शन के साथ ये बाइक अवेलेबल है। इसकी डिटेल ऑन रोड कीमत क्या है, फीचर्स क्या मिलते हैं, Mileage क्या है, सारी जानकारी आपको आज के इस वीडियो में मिल जाएगी। तो वीडियो को लास्ट तक पूरा देखना, चैनल को Subscribe कर देना। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले शुरुआत करते हैं इस बाइक के फ्रंट लुक से। तो यहाँ पे आप देख सकते हो इस बाइक का फ्रंट लुक कुछ इस तरह का देखने को मिल जाता है। ये बाइक आपको एन टू फिफ्टी वाला लुक देगा और यहाँ पे आप फ्रंट से देख सकते हो हेलोजन के टर्न इंडिकेटर मिल जाते हैं। सामने में आपको रजिस्ट्रेशन प्लेट की जगह देखने को मिल जाती है। आई शेप के काफ़ी शानदार डीआरएल देखने को मिल जाते हैं। एलईडी प्रोजेक्टर हेडलैम्प सेटअप मिल जाता है। साइड प्रोफाइल की अगर बात करें तो यहाँ पे ड्यूअल टोन कलर के काफ़ी शानदार आपको ग्राफिक वर्क देखने को मिल जाते हैं। फ्रंट वाली अगर मडगार्ड की बात करें तो टू पीस मडगार्ड के साथ आती है। थ्री टोन कलर मिल जाते हैं, काफ़ी हेवी मडगार्ड देखने को मिल जाती है। और साइड से आपको एबीएस ड्यूअल चैनल की ब्रांडिंग देखने को मिल जाती है। 300 सौ mm की डिस्क मिल जाती है एबीएस के साथ। और यहाँ पे आपको क्रेमिका कैलिपर की ब्रांडिंग देखने को मिल जाती है। इसकी अगर टायर साइज की बात करें तो 180 17 सेक्शन के ट्यूबलेस टायर देखने को मिल जाते हैं। 17 इंचेस के ब्लैक कलर के एलॉय के साथ। एलॉय पे आप देख सकते हो रेड और व्हाइट कलर की काफ़ी शानदार ग्राफिक वर्क देखने को मिल जाती है। फ्रंट में आपको टेलीस्कोपिक फॉर्क टाइप के सस्पेंशन मिल जाते हैं। सैंतीस एम एम के सस्पेंशन की दोनों ओर आप देख सकते हो रिफ्लेक्टर कंपनी ने प्रोवाइड कराया है। चलिए दोस्तों, अब देखते हैं इस बाइक के राइट साइड के प्रोफाइल को। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये बाइक काफी स्पोर्टी लगती है। फ्यूल टैंक काउल पे आप देख सकते हो रेड और व्हाइट कलर की काफी शानदार ग्राफिक का यूज किया गया है। यहाँ पे आपको पल्सर थ्री डी में लिखा मिल जाता है सिल्वर कलर का। 14 लीटर कैपेसिटी के साथ ये फ्यूल टैंक आती है। यहाँ पे आप यूएसबी चार्जिंग पोर्ट देख सकते हो, आप कहीं भी जा रहे हो मोबाइल चार्ज कर सकते हो। दोस्तों नेक्स्ट अब हम लोग बात करेंगे इसके मीटर कंसोल की। तो इसमें आपको एन टू फिफ्टी की तरह सेमी डिजिटल मीटर कंसोल मिलता है, जिसमें आपको oil indicator, battery indicator, engine check की लाइट, साइड स्टैंड की warning, turn signal indicator, headlight की वार्निंग मिल जाती है। और मिडिल में आपको आरपीएम मीटर एनालॉग में देखने को मिल जाता है। साइड में आपको आरपीएम लिमिट की लाइट, एबीएस की वार्निंग, गियर न्यूट्रल और न्यूट्रल की लाइट शो हो जाती है और डिजिटली शो हो जाता है gear shift indicator, speedometer, digital clock, digital fuel gauge. Side में दो बटन मिल जाते हैं सेट और सेलेक्ट के, जिससे आप ट्रिप ए और ट्रिप बी सेट कर सकते हो। इस बाइक में आपको रियल टाइम Mileage भी शो हो जाता है। चलिए दोस्तों नेक्स्ट अब हम लोग चलेंगे इसके राइट हैंडल पे। तो यहाँ पे देख सकते हो engine kill switch, main headlight की स्विच और सेल्फ स्टार्ट की स्विच देखने को मिल जाती है। दूसरी ओर चले तो यहाँ पे अपर डिपर, पासिंग की, टर्न इंडिकेटर और हॉर्न की स्विच देखने को मिल जाती है। दोस्तों ये जो कलर आप देख रहे हो ये n160 की ब्रोकिंग ब्लैक कलर है। टोटल फोर कलर ऑप्शन के साथ ये बाइक आती है। यहाँ पे अगर इसकी सीट कंफर्ट की बात करें तो स्प्लिट सीट का ऑप्शन मिल जाता है, काफ़ी शानदार सीट मिल जाती है, कुशनिंग काफ़ी अच्छी देखने को मिल जाती है।
160 की बैजिंग मिल जाती है। इसके सीट कवर पर matte black split grab handle देखने को मिल जाते हैं। साइड से आप देख सकते हो जाली की वर्क देखने को मिल जाती है। इसके इंजन पे DTSI की ब्रांडिंग देखने को मिल जाती है। इस बाइक में आपको किक का ऑप्शन मिल जाता है, आप आफ्टर मार्केट किक लगवा सकते हो। एक सौ पैंसठ एम एम का ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाता है, क्रैश गार्ड मिल जाता है, सिंगल हॉर्न देखने को मिल जाता है, फाइबर बॉडी इंजन काउल देखने को मिल जाता है। चलिए दोस्तों फाइनली अब हम लोग बात करेंगे इसके इंजन और पावर की। तो इसमें आपको 164.82 सीसी का air cooled four stroke SOHC two valve two in spark DTSI fuel injection engine मिलता है, जो मैक्सिमम पावर जनरेट करता है 16 PS का 8750 RPM पे। और मैक्सिमम टॉर्क की बात करें तो 14.65 Nm का जनरेट करता है 6750 RPM पे। आप यहाँ पे देख सकते हो ब्रेक पैड देखने को मिल जाता है, एडजस्टेबल राइडर का फुटरेस्ट देखने को मिल जाता है, एग्जॉस्ट यहाँ पे देख सकते हो पिलियन का एडजस्टेबल फुटरेस्ट देखने को मिल जाता है। काफ़ी ब्राइट और काफ़ी चौड़ी यहाँ पे टायर हगर देखने को मिल जाती है। टायर की ग्रिप देख सकते हो, काफ़ी शानदार ग्रिप देखने को मिल जाता है। अगर इसके रियर सस्पेंशन की बात करें तो monoshock with nitrox adjustable suspension मिल जाता है। 230 mm का डिस्क ब्रेक मिल जाता है। इस बाइक में आपको ड्यूअल चैनल ABS का ऑप्शन मिलता है। टायर साइज की बात करें तो 130 70 17 का यहाँ पे ट्यूबलेस टायर देखने को मिल जाता है। आप इसके एलॉय पे देख सकते हो रेड और वाइट कलर का काफ़ी शानदार ग्राफिक वर्क देखने को मिल जाता है। अगर इसके रेयर लुक की बात करें तो काफ़ी प्रीमियम बनाती है इस बाइक को। स्प्लिट एलईडी यहाँ पे टेल लाइट देखने को मिल जाते हैं, हेलोजन के यहाँ पे टर्न इंडिकेटर देखने को मिल जाते हैं, रिफ्लेक्टर देख सकते हो, रजिस्ट्रेशन प्लेट की जगह देखने को मिल जाती है। इसकी अगर राइट साइड के प्रोफाइल की बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये बाइक राइट साइड से कुछ इस तरह की देखने को मिल जाती है। सीट काउल पे आपको n160 की बैजिंग देखने को मिल जाती है रेड और व्हाइट कलर के ग्राफिक्स के साथ। लेडी पिलियन के लिए यहाँ पे काफ़ी बड़ी साड़ी गार्ड देखने को मिल जाती है। ओपन चैन सेट की कवरिंग देखने को मिल जाती है फाइबर बॉडी के साथ। पिलियन का यहाँ पे एडजस्टेबल फुटरेस्ट देखने को मिल जाता है। राइडर का फुटरेस्ट यहाँ पे देख सकते हो। फाइव स्पीड गियर बॉक्स के साथ ये बाइक आती है। साइड स्टैंड कट ऑफ जैसे फीचर्स इस बाइक में मिल जाते हैं। चलिए दोस्तों फाइनली अब हम लोग बात करेंगे इसके प्राइसिंग की। तो इसकी एक शोरूम प्राइस है one lakh twenty six thousand eighty rupees और इसकी ऑन रोड कीमत है one lakh fifty five thousand six hundred seventy six rupees. ये ऑन रोड कीमत की जानकारी मैंने आपको दी है Trihut Bajaj Maripur road Muzaffarpur स्थित शोरूम में। इस शोरूम की सारी जानकारी आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। दोस्तों आप लोग किसी भी सिटी से और इस बाइक की On Road Price जानना चाहते हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में अपने सिटी का नाम लिख करके भेज सकते हो। Thank you दोस्तों, वीडियो के लास्ट तक बने रहने के लिए। वीडियो पसंद आई हो, हमारी मेहनत पसंद आई हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और bikers point चैनल को Subscribe जरूर कीजिएगा। Thank you so much.